नमस्कार व्यूअर्स, पलकों की छांव सीजन 2 में देखने को मिला काफ़ी ट्विस्ट एंड टर्न, जहां पर देखने को मिला कि अब सुमन जैसे ही बंटी की कई बातें सुनती है तो उसे एहसास होता है जैसे कि वो अंशुमन ही है। तो यहां पर अब सुमन खेलती है बहुत बड़ा खेल, जहां पर अब वो जानना चाहती है अंशुमन की सच्चाई, क्योंकि अब उसे पूरा डाउट हो चुका होता है कि ये अंशुमन ही है और बंटी बनने का ड्रामा कर रहा है। तो यहाँ पर अब अंशुमन का सच आ जाता है सुमन के सामने, क्योंकि यहाँ पर एक लड़का आ जाता है, सुमन को प्रपोज करने लग जाता है। तो बंटी यानी कि अंशुमन वहाँ पर पहुँच जाता है और उस लड़के को पकड़ लेता, बोल देता है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी सुमन को छूने की, मेरी सुमन को हाथ भी कैसे लगा, तुमने उसे प्यार का इजहार करने की कोशिश कैसे की, वो मेरी सुमन है। तो यहाँ पर कई सारे बातें बोल रहा होता है जो कि सिर्फ अंशुमन ही बोलता था। तो यहाँ पर सुमन के उड़ जाते हैं होश। तो अब सुमन बोल देती है ठीक है, अगर तुम चाहते हो कि कोई और मेरा हाथ नहीं थामे तो मेरा हाथ थाम लो अंशुमन जी। तो यहाँ पर जैसे ही अंशुमन यानी कि बंटी ये बात सुनता है तो उसके होश उड़ जाते हैं, क्योंकि सुमन जान चुकी है कि अंशुमन है और बंटी बनने का कर रहा है ड्रामा। तो अब देखना काफ़ी दिलचस्प होने वाला है कि क्या अंशुमन अपनी मजबूरी बता पाएगा कि क्यों बना है वो बंटी और क्यों लिया उसने बंटी का रूप। तो देखना काफ़ी दिलचस्प होगा। अब यहाँ पर जो बंटी है यानी कि अंशुमन है अपने सारे राज सुमन के सामने खोलते हुए नजर आएगा, लेकिन आंचल भी यहाँ पर आ चुकी है उनका पीछा करते हुए, जहाँ पर वो भी जानना चाहती है कि आखिर ये सब कुछ क्या हो रहा है। तो अब देखना काफ़ी दिलचस्प होगा, जहां पर अब बताने वाला है अंशुमन सुमन को एक बहुत बड़ी सच्चाई, क्योंकि अब वो असली कातिल तक पहुंचने के लिए ये बंटी बनने का कर रहा था ड्रामा। और जैसे ये सच्चाई सुमन के सामने आएगी तो यहाँ पर सुमन और अंशुमन दोनों करेंगे उस कातिल का पर्दाफाश। आखिर कौन है वो, नंदन है या फिर माया, ये तो आने वाले एपिसोड से ही पता चलने वाला है, लेकिन अब असली कातिल आएगा सामने।